प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि विज्ञान में अभी हम लोग जो है नियंत्रण एवं समन्वय चैप्टर पढ़ाई कर रहे हैं और आज इस चैप्टर का आपका जो है थर्ड क्लास होने वाला है। इस चैप्टर से रिलेटेड दो क्लास ऑलरेडी हो चुका है, तो अगर आप नहीं देखें तो पहले उस दो क्लास को देख लीजिएगा, फिर जो है आज की क्लास को देखिएगा। शुरू करते हैं। पिछले क्लास में अगर बात किया जाए तो हम लोग मानव मस्तिष्क के बारे में पढ़ाई कर रहे थे और मानव मस्तिष्क में आप लोगों ने देखा था कि मस्तिष्क मुख्य रूप से तीन भागों में बटा हुआ है, अग्र मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क और मध्य मस्तिष्क में। ये बीच वाला भाग मध्य मस्तिष्क कहलाता है, आगे वाला जो भाग है वो अग्र मस्तिष्क कहलाता है, यहाँ पर देख सकते हैं। और जो ये वाला भाग है, पीछे वाला भाग, ये पश्च मस्तिष्क के नाम से जाना जाता है। इसमें बहुत सारे चीज़ों के बारे में हम लोगों ने जानकारी प्राप्त किया था और आज हम आगे बढ़ेंगे। और आज जो हमारा सबसे फर्स्ट टॉपिक है, पश्च मस्तिष्क तीन केंद्रकों से मिलकर बना होता है। हम लोग जानेंगे कि पश्च मस्तिष्क में कौन-कौन से तीन केंद्रक हैं, यानी कि कौन-कौन से तीन अंगों को मिला करके पश्च मस्तिष्क नाम दिया गया है। यहाँ पर हम साथ-साथ फिगर भी लिए हैं ताकि फिगर में भी मैं आपको समझा सकूं चीज़ों को। अगर बात किया जाए कि पश्च मस्तिष्क में कौन-कौन से तीन अंग शामिल किए गए हैं, तो पहला याद रखिएगा यहाँ पर आपका पॉन्स है, इसको पॉन्स बोलेंगे। यहाँ पर ऐसे होना चाहिए, चांद लगना चाहिए, पॉन्स। ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है यही है पॉन्स, ठीक है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है। दूसरा है अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क क्या है? यहाँ पर जो ये वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है माइंड के अंदर, मस्तिष्क के अंदर, यही है अनुमस्तिष्क। और ये जो आपको मांसल पार्ट दिखाई दे रहा है यही है मेडुला। ये तीसरा है। तीसरा कौन है? मेडुला है। तो आपने देखा कि पश्च मस्तिष्क किस तीन पार्ट को मिला करके बनते हैं, किस तीस, तीन पार्ट को सम्मिलित रूप से हम पश्च मस्तिष्क बोलते हैं। अब हम लोग पॉन्स, अनुमस्तिष्क और मेडुला सबके बारे में डिटेल से जानेंगे, उसके रिलेटेड चीज़ों को समझेंगे। सबसे पहला हम समझते हैं पॉन्स के बारे में। देखिए, यह श्वसन क्रिया को नियंत्रित और सॉरी नियमित और नियंत्रित करने में भाग लेता है। कौन? जबकि पॉन्स है वो श्वसन क्रिया को नियमित भी करता है, यानी कि कंटिन्यू रखता है और नियंत्रित भी करता है।
कब ज़्यादा सांस लेना है, कब कम लेना है, जब दौड़ के आते हैं तो आपका श्वसन दर बढ़ जाता है, तो उसको नियंत्रित भी करता है और नियमित भी रखता है। देखते हैं आपका सांस अनचाहे बिना आपसे पूछे एनी टाइम चलता रहता है कि नहीं, तो उसको नियमित भी करने का काम करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि मस्तिष्क का कौन सा भाग श्वसन क्रिया को नियमित और नियंत्रित करने का काम करता है, तो आप बोलेंगे पॉन्स। पॉन्स किसका भाग है? तो पश्च मस्तिष्क का पॉन्स भाग, ठीक है। दूसरा है अनुमस्तिष्क। समझिएगा अनुमस्तिष्क के क्या काम है, तो याद रखिएगा कि यह ऐच्छिक क्रियाओं की परिशुद्धि तथा शरीर की संस्थिति तथा संतुलन को नियंत्रित करते हैं। ऐच्छिक क्रिया जितने भी करते हैं उसका परिशुद्धि करता है और हमारे शरीर के संस्थिति और संतुलन को बनाए रखता है। जैसे कि एक सीधी रेखा में चलना, अब आपके सामने एक सीधी रेखा खींच दिया गया और आपको बोला गया कि आप एक इस सीधी रेखा पर चलिए, तो आप सीधी रेखा पर चलने के लिए आपके मानसिक स्थिति ठीक होनी चाहिए और मुख्य रूप से अनुमस्तिष्क ठीक तरह से काम करने चाहिए, तब जाकर के आप एक सीधी रेखा में चल पाएंगे, यानी कि आप दिए गए निर्देश के अनुसार काम कर पाएंगे, ठीक है। एक सीधी रेखा में चलना जो है, आप एक ऐच्छिक क्रिया कर रहे हैं, तो इस ऐच्छिक क्रिया को कंट्रोल करता है अनुमस्तिष्क। या फिर दूसरा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि साइकिल चलाना। साइकिल चलाना आपको मैंने कई बार इसका एग्जाम्पल भी दिया है कि साइकिल चलाने वक्त हमारे कई सारे अंग एक साथ कार्य करते हैं, तो साइकिल चलाना भी एक ऐच्छिक क्रिया है और ऐच्छिक क्रिया का जो भी कंट्रोलिंग सिस्टम है वो अनुमस्तिष्क के पास है। पेंसिल उठाना, पेंसिल उठाना भी ऐच्छिक क्रिया है, तो पेंसिल उठाते हैं उसका कंट्रोलिंग, मतलब जितने भी ऐच्छिक क्रियाएं हैं ना, एग्जाम्पल के रूप में ये सब हम आपको दे रहे हैं, उसका सारा का सारा जो कंट्रोलिंग का सिस्टम है वो अनुमस्तिष्क का है। अब बढ़ते हैं आगे, दूसरा जो हमारा मेडुला है इसके बारे में याद रखिएगा। मेडुला को सीधा सीधा मेडुला भी बोलते हैं, कहीं कहीं पर मेडुला आबला गेटा भी बोला जाता है, <clears throat> ठीक। इस फिगर में भी हम मेडुला को शामिल किए हैं। ये वाला जो भाग है ये मुख्य रूप से मेडुला कहलाता है, ठीक है। तो मेडुला के बारे में पढ़ते हैं क्या होता है ये। मस्तिष्क का आधारीय भाग, आधारीय भाग है बिल्कुल सही। आधार मतलब मस्तिष्क के सबसे नीचे है, दिख रहा होगा यहाँ पर, मस्तिष्क के सबसे नीचे आधार में है। तो मस्तिष्क का आधारीय भाग जो मेरु रज्जु से जुड़ा होता है, बिल्कुल सही है। ये है आपका मेरु रज्जु जो आपके माइंड से यानी कि आपके मस्तिष्क से निकल करके पूरे रीढ़ होते हुए नीचे तक जाता है। तो मेरुरज्जु से कौन जुड़ा हुआ है? यही मेडुला जुड़ा हुआ है। तो वो भी आपने समझ लिया कि मेरुरज्जु से मेडुला जुड़ा होता है। उसे मेडुला ऑब्लांगेटा कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? मेडुला ऑब्लांगेटा कहते हैं। जो सभी अनैच्छिक, किसका भाई साहब? तो अनैच्छिक क्रियाएं जैसे कि हृदय की धड़कन, हृदय की धड़कन अनैच्छिक क्रियाएं हैं, ये बिना हमारे पूछे धड़कती रहती हैं और हम इसको कंट्रोल भी, अब ऐसा नहीं कि हम चाहे तो धड़कन को बंद कर लेंगे, जब चाहे तो चालू कर लेंगे, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि अनैच्छिक क्रियाएं हैं, ये हमारे इच्छा के बिना ही चलता रहता है, ठीक है। तो जो आपके मेडुला है वो अनैच्छिक क्रियाएं जैसे कि आपका हृदय का धड़कना, रक्त परिसंचरण यानी कि हमारे शरीर में ब्लड दौड़ता है, आप सभी को पता है, एक जगह से दूसरे जगह जाते रहता है, तो ये रक्त परिसंचरण भी अनैच्छिक क्रिया है। या श्वसन है, सांस लेना भी अनैच्छिक क्रिया है। अब जब आप जगे हैं तब तो आप सांस को रोक सकते हैं या फिर जब चाहे तो चला सकते हैं, लेकिन जब आप सोए रहते हैं तब तो आपकी इच्छा कार्य नहीं करते, उस तक, उस टाइम भी आपका सांस चलता ही रहता है, ठीक है। तो श्वसन हुआ या लार का आना तथा वमन का नियंत्रित कर, नियंत्रण करती है कौन? मेडुला। मेडुला अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करेगा और अनुमस्तिष्क जो है ऐच्छिक क्रिया का। ये सारे चीज़ आप ध्यान रखें इस तीनों चीज़ से संबंधित। अब है क्रेनियम। ये क्रेनियम क्या है? क्रेनियम को समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, मानव खोपड़ी का वह भाग जो मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करता है, जिसमें मनुष्य का दिमाग स्थित रहता है, उसे क्रेनियम कहते हैं। बिल्कुल सही। आप जब टच करते होंगे तो आपको लगता होगा जो हमारा दिमाग है ना, हमारा जो कपाल है वो बहुत ज़्यादा कठोर है। कपाल क्या है? बहुत ज़्यादा कठोर है। और कठोर इसीलिए है क्योंकि आपका दिमाग शरीर का सबसे कोमल अंग होता है। दिमाग शरीर का सबसे कोमल अंग होता है और अगर इसको कठोर, बहुत ही मजबूत खोपड़ी में नहीं रखा जाए तो इसमें चोट लगने की संभावना ज़्यादा होती है। तो इसीलिए हमारे मस्तिष्क को, हमारे माइंड को बहुत ही कठोर खोपड़ी में, बहुत ही कठोर समझ सकते हैं कि मतलब बॉक्स के अंदर रखा गया है और उसी कठोर मस्तिष्क को, खोपड़ी को ही हम क्रेनियम कहते हैं, वहाँ लिखा ही है। मानव खोपड़ी का वह भाग जो मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करता है, जिसमें मनुष्य का दिमाग स्थित होता है, उसे क्रेनियम कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? क्रेनियम। नेक्स्ट हम बात करेंगे मानव मस्तिष्क के कार्य का। मानव का जो मस्तिष्क है वो क्या-क्या काम करता है उसके बारे में जानेंगे। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछे कि मानव मस्तिष्क के कार्य को लिखे, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन कम करवाते हैं। भाई साहब कम कहाँ करवाते हैं, सब तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन ही है। जितने हम आपको पढ़ा रहे हैं सब तो एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन का रूप धारण कर सकता है और है भी।
जैसे कि क्वेश्चन ये भी बन सकता है, मानव मस्तिष्क के कार्य को लिखे, ये अगर क्वेश्चन आ जाएगा आपके एग्जाम में, क्या क्वेश्चन आ जाएगा? मानव मस्तिष्क के कार्य को लिखें, तो आप कैसे मानव मस्तिष्क के कार्य को लिखेंगे? उत्तर लिखिएगा कि मानव मस्तिष्क के कार्य निम्न हैं। पहला, मानव मस्तिष्क सभी संवेदी अंगों से, सभी संवेदी अंगों से आवेगों को ग्रहण करता है एवं उसका विश्लेषण करता है। <clears throat> बिल्कुल सही। मानव मस्तिष्क जो है, जितने भी संवेदी अंग हैं हमारे, आँख, कान, नाक, त्वचा, जीभ, वो सबसे संवेदनाओं को ग्रहण करता है और उसका विश्लेषण करता है। दूसरा कार्य याद रखिएगा कि यह ग्रहण किए गए आवेगों को प्रेरक तंत्रिकाओं के माध्यम से पेशियों और ग्रंथियों में भेजता है। जैसे कि आपने कोई, आपका आँख कोई सूचना ग्रहण किया तो फिर उस पर विश्लेषण करती है आँख, पहला काम वो विश्लेषण करना। दूसरा काम, आपके आँख के द्वारा देखे गए चीज़ों पर ये रिएक्शन देगा। जैसे कि मान लीजिए कि आपका हाथ सट गया किसी गर्म चीज़ में, तो गर्म चीज़ में सटा तो फिर गर्म वो त्वचा देगी माइंड को सूचना कि इसका हाथ गर्म चीज़ में सटा हुआ है, और फिर आपका माइंड ऑर्डर देगा हाथ को कि आप हटिए वहाँ से, तो वही है ग्रंथियों तक भेजता है, जिसके कारण अनुक्रिया होती है, यानी कि आपका हाथ हट जाता है, आपका हाथ क्या हो जाता है, हट जाता है। तीसरा, संवेदी अंगों से जो उद्दीपन प्राप्त होते हैं उनके और शारीरिक क्रियाओं के बीच समन्वय स्थापित करना। संवेदी क्रियाओं के बीच और उसके शारीरिक क्रियाओं के बीच जो समन्वय स्थापित करने का काम है वो भी मस्तिष्क का ही है। संवेदी अंगों से जो उद्दीपन प्राप्त होते हैं उसके और शारीरिक क्रियाओं के बीच समन्वय स्थापित करना। बॉडी के अंदर एक दूसरे अंग के साथ समन्वय जो है वो मस्तिष्क का ही काम है। चौथा, यह सभी प्रकार की ज्ञान एवं चेतना संबंधी सूचनाओं का संग्रहण करता है। बिल्कुल सही, यानी कि हमारा दिमाग मेमोरी के तरह भी काम करता है। मेमोरी जानते हैं, जैसे मेमोरी में हम वीडियो, ऑडियो, बहुत सारे डाटा, फोटो रखते हैं, उस तरह हमारा दिमाग भी एक मेमोरी है जो सूचनाओं का संग्रहण करता है, यानी कि सूचनाओं को वहाँ पर इकट्ठा करके वो रखता है, ठीक है। और तदनुरूप व्यक्तियों के व्यवहार में परिवर्तन लाना। आपके माइंड में जिस तरह का सूचना होगा, अगर आपके माइंड में अच्छा ज्ञान होगा, अच्छा संस्कार अगर भरा होगा, तो आप उसके तरह व्यवहार करेंगे। अगर किसी के माइंड में गलत सूचना होगा, गलत व्यवहार होगा तो वो गलत की गलत व्यक्ति की तरह वो व्यवहार करेगा। तो ये चीज़ें हैं। तो आपके सूचना के आधार पर ही, आपके पास जो ज्ञान है उसके आधार पर ही आप अच्छा व्यवहार या बुरा व्यवहार करते हैं। तो बुरा व्यवहार या अच्छा व्यवहार करने का काम भी एक तरह से देखा जाए तो माइंड का ही है, क्योंकि माइंड ही जिस तरह के सूचना को एकत्रित करके आपके अंदर रखेगा, आप उसी तरह के सूचना, उसी तरह का जो है व्यवहार करेंगे, ठीक है। तो मस्तिष्क के ये सारे के सारे कार्य याद रखें। अब है मेरुरज्जु। अब बोलेंगे कि मेरुरज्जु से क्वेश्चन कैसे आएगा, तो बोला जा सकता है कि मेरुरज्जु किसे कहते हैं। देखिए ये भी एक तो क्वेश्चन ही है, ये भी क्या है, क्वेश्चन है। क्वेश्चन है मेरुरज्जु किसे कहते हैं, तो आप लिखिएगा कि मेडुला आवला गेट के निचले छोर से एक कोमल रस्सी जैसा रचना मेरुदंड के कशेरुकों के बीचों बीच से होती हुई अंतिम निचले छोर तक जाती हैं, जिसे मेरुरज्जु कहते हैं। समझिए बात, ये आपका कपार है मान लीजिए, और ये मेरु दंड है। मेरुदंड को हम बोल सकते हैं रीढ़ की हड्डी, और रीढ़ की हड्डी आपके अंतिम छोर तक, डांर के अंतिम छोर तक जाता है, आप जानते हैं। तो ये आपका माइंड है, ठीक है, और ये मेरुरज्जु है, ठीक है, मतलब ये आपका जो है ना रीढ़ का हड्डी है, और रीढ़ के हड्डू हड्डी को ही मेरुदंड कहते हैं। तो मेरुदंड में, मेरुदंड एक पाइप के जैसा होता है, और इसमें माइंड से लेकर के और इसके अंतिम छोर तक एक रस्सी जैसी संरचना बनी होती है जो द्रव के रूप में होती है, और उसे ही मेरुरज्जु कहते हैं। यहाँ पर वही लिखा गया है कि मेडुला ऑब्लांगेटा के निचले छोर से एक कोमल रस्सी जैसी रचना मेरुदंड के कशेरुकों के बीचों बीच से होती हुई, यहाँ से एकदम बीचों बीच से होती हुई अंतिम निचले छोर तक जाती है, रीढ़ के हड्डी के एकदम निचले छोर तक जाती है, आपके डांड तक जाती है, जिसे मेरुरज्जु कहते हैं। तो सिंपल आपने समझा मेरुरज्जु क्या है। अब मेरुरज्जु के कार्य, यानी कि मेरुरज्जु के क्या काम हैं, तो देखिए पहला काम, मेरुरज्जु मस्तिष्क तक आवेगों को लाने का कार्य करती है। जो सूचना है मस्तिष्क तक पहुंचाने का काम मेरुरज्जु के द्वारा ही होता है। और दूसरा काम है प्रतिवर्ती क्रियाओं के केंद्र के रूप में कार्य करना। जो प्रतिवर्ती क्रियाएं हैं उसको भी कंट्रोल करने का काम मेरुरज्जु ही है आ, करता है। प्रतिवर्ती क्रिया को हम लोग अनैच्छिक क्रिया भी कहते हैं, ये आप लोग पहले से भी क्या करते हैं, जानते हैं। तो प्रतिवर्ती क्रिया का जो कंट्रोलिंग है, उसका संचालन है, मेरुरज्जु के द्वारा ही किया जाता है, ये भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। अब बढ़ेंगे आगे और अगले चीज़ों को समझिएगा ध्यान से।
परिधीय तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र हम बताए थे तीन भागों में बटा होता है, जिसमें से एक भाग पढ़ चुके हैं, दूसरा है आपका परिधीय तंत्रिका तंत्र। परिधीय तंत्रिका तंत्र किसे कहते हैं अगर ये पूछा जाए तो बताइएगा कि तंत्रिकाओं के समूह को परिधीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं। किसको? तो तंत्रिकाओं के समूह को। वास्तव में मस्तिष्क एवं मेरुरज्जु से अनंत तंत्रिकाएं निकली हैं, आ, निकलती हैं, जिन्हें सम्मिलित रूप से परिधीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं। बिल्कुल सही। पहला तो बोल दीजिएगा कि तंत्रिकाओं के समूह को परिधीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं, और वास्तव में है क्या कि मस्तिष्क और मेरुरज्जु से अनंत तंत्रिकाएं निकलती हैं, जाल की तरह तंत्रिका, यानी कि जो आपके तंत्रिका कोशिका है वो आपके शरीर में फैला हुआ है, जिन्हें सम्मिलित रूप से परिधीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? परिधीय तंत्रिका तंत्र कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे तीसरा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के बारे में। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र क्या है समझिएगा। देखिए स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के बारे में जानिए, बोलिएगा कि यह केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से बाहर परंतु उसी के समांतर स्थित होता है। यह शरीर के अंतिम भागों जैसे कि पाचन तंत्र है, सॉरी आंतरिक भाग, अंतिम भाग नहीं, आंतरिक भाग, तो आंतरिक भाग जैसे कि आपके पाचन तंत्र है, या श्वसन तंत्र है, मूत्र मार्ग है, या उत्सर्जन मार्ग है, या रक्त नलिकाएं की पेशियां हैं, आँख की पेशियां हैं, हृदय की पेशियां एवं अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण एवं समन्वय करती हैं। अंदर हमारे बॉडी के अंदर जितने भी पार्ट है उसके काम को कंट्रोल करना ही स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का क्या है, मुख्य काम है। अब जानेंगे स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के कार्य, यानी कि क्या-क्या कार्य हैं इसके। अगर पूछा जाए कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के कार्य, अच्छा एक मिनट, एक मिनट, ये शायद लगता है कि एक पेज आगे आ गया। हम्म, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के कार्य को जानेंगे कि आखिर स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के क्या-क्या कार्य होते हैं। तो लिखिएगा कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र के निम्नलिखित कार्य होते हैं। पहला, अनैच्छिक पेशियों को सिकुड़ने और फैलने का नियंत्रण। हमारे बॉडी में बहुत सारे ऐसे अनैच्छिक पेशियां हैं जो सिकुड़ता रहता है और फैलता रहता है, तो इसका ये नियंत्रण करता है। दूसरा, हृदय गति और दबाव का नियंत्रण, हृदय का गति कैसा होगा और जो प्रेशर है वो कैसा होगा उसको कंट्रोल करता है। तीसरा है आहार नाल की ग्रंथियों के स्राव का नियंत्रण। आहार नाल में जो ग्रंथि है उससे क्या स्रावित होगा, कितना मात्रा में कौन से एंजाइम स्रावित होंगे, उसका नियंत्रण ये करता है। एंड चौथा काम है इसका आँख की परितारिकाओं के फैलने एवं सुकरने सुकु संकुचित होने का नियंत्रण। आँख का जो परितारिका है वो ऑलरेडी आप लोग पढ़ चुके हैं कि फैलता रहता है और सिकुड़ता रहता है, तो फैलने और संकुचित होने का काम का जो नियंत्रण है वो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र ही करती है। मस्तिष्क की सुरक्षा, आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मस्तिष्क के सुरक्षा पर टिप्पणी लिखिए, या फिर मस्तिष्क का सुरक्षा क्यों जरूरी है ये भी पूछा जा सकता है, या फिर ये पूछा जाएगा कि मस्तिष्क का सुरक्षा आप कैसे करेंगे। तो इन सारे सवालों का जवाब आप इस तरह से देंगे जिस तरह हम आपको इसमें बताने जा रहे हैं। मस्तिष्क के रिलेटेड क्वेश्चन का जवाब। मस्तिष्क की सुरक्षा के बारे में बात करें तो बोलिएगा कि मस्तिष्क एक कोमल रचना है, बिल्कुल सही। यह शरीर की समस्त क्रियाओं और प्रक्रमों का नियंत्रण करता है, बिल्कुल सही है। मस्तिष्क को हम लोग बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण अंग मानते हैं क्योंकि पूरे शरीर को कंट्रोल करने का काम मस्तिष्क ही करता है, आपके माइंड ही करते हैं। अतः जीवित रहने के लिए इसकी सुरक्षा की तीव्र आवश्यकता होती है। मस्तिष्क में अगर बहुत गहरा चोट लग गया तो मौत फिक्स है। यही कारण है कि आप लोग देखते होंगे कि मतलब अगर शरीर के किसी दूसरे भाग में गोली लगता है तो बच जाता है, लोग छटपटा के मरता कुछ देर के बाद। लेकिन अगर डायरेक्ट माथा में गोली मारा गया तो क्या होते हैं, लोग तुरंत मर जाते हैं, क्योंकि माथा में जब गोली मारा जाता है तो आपके सारे के सारे जो सिस्टम है वो एक का एक बंद हो जाते हैं। तो माथा में गोली मारने से आपका माइंड ही क्या होता है, वो छेद हो जाता है या फिर माइंड ही आपका डिस्टर्ब हो जाता है, तो इसी कारण से तुरंत मर जाते हैं लोग। यही कारण है कि मस्तिष्क एक कठोर कवच, जिसको खोपड़ी भी कहते हैं, के अंदर बंद रहता है, जो हड्डियों का बना होता है। खोपड़ी के अंदर मस्तिष्क एक तरल से भरी हुई गोलाकार रचना में बंद रहता है। इससे चारों ओर पाया जाने वाला तरल आघात से है ना मस्तिष्क की सुरक्षा करता है। खोपड़ी के अंदर चारों तरफ से पानी वाला एक आ, मतलब रचना है और उस पानी चारों तरफ से भरा और बीच में हमारे मस्तिष्क है, जिसे मस्तिष्क यानी कि माइंड को चोट नहीं पहुंचता है। सिर के निचले सॉरी सिर के पीछे निचले भाग से ठीक आ, निचले भाग से ठीक के निचले, एक मिनट एक मिनट समझिएगा, हाँ आघात से सुरक्षा करता है। देखिए, सिर के पीछे निचले भाग से ठीक सॉरी निचले भाग से पीठ के निचले भाग तक जाने वाला मेरुदंड रीढ़ रज्जु की सुरक्षा करता है। मेरुदंड यानी कि रीढ़ का जो हड्डी है वो खोखला है, अभी आपको बताए थे, और अंदर में उस खोखला पाइप में रीढ़ रज्जु भरा हुआ है जिसका सुरक्षा करता है मेरुदंड। अब बढ़ेंगे आगे, अगले चीज़ों को समझिएगा। तंत्रिका तंत्र कैसे क्रिया करते हैं उसके बारे में अब बात करेंगे हम। तंत्रिका तंत्र कैसे काम करता है यानी कि कैसे क्रिया करता है उसके बारे में। तो अगर पूछा जाए कि तंत्रिका तंत्र के हाँ तंत्रिका तंत्र कैसे क्रिया करते हैं तो उत्तर लिखिएगा, हम जानते हैं कि तंत्रिका ऊतक सूचनाओं को संग्रहण करते हैं, बिल्कुल सही है। उन्हें पूरे शरीर में भेजते हैं, ये भी सही है। सूचनाओं को अभिव्यक्त करते हैं, ये भी सही। सूचनाओं के आधार पर निर्णय लेते हैं एवं निर्णय को मांसपेशियों तथा मांसपेशियों तक भेजते हैं ताकि क्रिया हो सके। जहाँ से उद्दीपन उत्पन्न हुआ है वहाँ तक हमारे मस्तिष्क फिर से ऑर्डर देते हैं कि ऐसे करो ऐसे करो। तो ये आप समझ सकते हैं बातें। तो यहाँ पर आपने देखा कि मस्तिष्क के कौन कौन से कार्य होते हैं, मतलब तंत्रिका के कौन कौन से कार्य होते हैं। और अगला संदेश पाने के बाद पेशियां अपना आकार बदलती हैं, इससे वे छोटे हो जाती हैं। इससे विशिष्ट प्रोटीन, इसमें विशिष्ट प्रोटीन पाए जाते हैं, ये भी जान के, और ये प्रोटीन पेशियों के आकार को बदल सकते हैं तथा तंत्रिकाओं से प्राप्त होने वाला विद्युत तंत्रिकीय आवेग के अनुसार उनमें अनुक्रिया उत्पन्न कर सकती हैं। ये आप ध्यान रखें। नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगले चीज़ों को समझेंगे। अब हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कशन करने वाले हैं जो एनसीईआरटी से लिए गए हैं, यानी कि एनसीईआरटी के सारे प्रश्न तो करवाएंगे ही करवाएंगे और साथ ही साथ ए टू जेड तो प्रश्न हम साथ ही साथ करवाते ही चल रहे हैं सब्जेक्टिव में। सब्जेक्टिव में ये मत सोचिएगा कि प्रश्न नहीं करवा रहे, सबके सब तो प्रश्न ही है। तो हमारा पहला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रतिवर्ती क्रिया और टहलने में क्या अंतर है। तो भाई साहब, टहलना एक ऐच्छिक क्रिया है, जबकि प्रतिवर्ती क्रिया एक अनैच्छिक क्रिया है। ये पहले आपको बता चुके हैं हम, तो आप अंदर लिख दीजिएगा, लिखिएगा कि प्रतिवर्ती क्रिया एक अनैच्छिक क्रिया है जो स्वतः यानी कि खुद होती है और उस पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं रहता है, बिल्कुल सही। जबकि टहलना एक ऐच्छिक क्रिया है जिसे हम अपने अनुसार नियंत्रित और परिवर्तित कर सकते हैं। हमारा मन होगा तो तेज़ी से टहलेंगे और नहीं मन होगा तो हम धीरे धीरे टहलेंगे। हमारा मन होगा तो पूरब की दिशा में टहलेंगे, मन होगा तो पश्चिम की दिशा में टहलेंगे, तो उसको नियंत्रण और दिशा परिवर्तन कर सकते हैं।
तो आप प्रतिवर्ती क्रिया और टहलने में अंतर इस तरह से लिख सकते हैं। दूसरा है क्वेश्चन है कि दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य अंतर्ग्रंथ में पाया जाता है। अंतर्ग्रंथ में क्या पाया जाता है, यानी कि जो सिनेप्स है, हम आपको बता चुके हैं कि दो तंत्रिका तंत्र के बीच खाली स्थान पाया जाता है जिसे सिनेप्स कहते हैं। तो सिनेप्स में क्या होता है ये आपको बताना है। तो बोलेंगे तंत्रिकाक्ष से होकर आने वाला विद्युत आवेग कुछ रासायनिक पदार्थों को विमोचन करता है जिन्हें न्यू हाँ न्यूरो न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं, और ये रासायनिक पदार्थ अंतर ग्रंथ यानी कि सिनेप्स यानी कि जो दो कोशिका के बीच खाली स्थान होता है उसके पार करते हैं, उसको पार करते हैं एवं अगली तंत्रिका कोशिका की द्रुमिका में समान प्रकार का विद्युत आवेग उत्पन्न होता है। जैसे ही सिनेप्स पार करता है कोई भी आवेग तो फिर दूसरी तंत्रिका कोशिका के ध्रुमिका में उस तरह के आवेग उत्पन्न करते हैं और आगे बढ़ता है। यह आवेग अंततः तंत्रिका कोशिका से पेशी कोशिका या ग्रंथ कोशिका तक जाता है। तंत्रिका कोशिका से पेशी कोशिका या कहाँ तक, ग्रंथ कोशिका तक जाता है। तो ये आप ध्यान रखें। तीसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति एवं संतुलन का अनुरक्षण करता है? मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति एवं संतुलन का अनुरक्षण करता है? तो अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क ही शरीर की स्थिति का संतुलन और अनुरक्षण करने का काम करता है। नाम ही अनुमस्तिष्क, यानी कि ये अनुरक्षण करेगा। क्या करेगा? अनुरक्षण करेगा। हम अगरबत्ती की गंध का पता कैसे लगाते हैं ये हमें बताना है। देखिए, आपको पता होगा कि नाक में पाया जाता है घ्राणग्राही, जिसको घ्राण केंद्र भी बोल सकते हैं। तो घ्राणग्राही ही किसी चीज़ों के सेंट को सूंघता है, और हमारे शरीर में यानी कि हमारे दिमाग में सभी चीज़ों का सेंट कैसा होता है वो स्टोर करके रखा गया कि हाँ अगरबत्ती का ऐसा सेंट होता है, या फिर आ, दूध का ऐसा सेंट होता है, या मिठाई का ऐसा सेंट होता है। सब सेंट हमारे दिमाग में पहले से रखा हुआ है, ठीक है, सेंट का जो याददाश्त है। अब अगर कहीं अगरबत्ती जला, उसका धुआं आपके नाक में आया, तो आपका माइंड जो है उसके सेंट का मिलान करता है अपने माइंड में जो भी सेंट का लिस्ट है उससे, और ये जो धुआं गया उसका सेंट अगर मैच किया अगरबत्ती वाले से तो आप कहते हैं कि हो ये अगरबत्ती जल रही है, ये इस तरह से होती है, ठीक है। यहाँ पर हमने वही लिखा कि हमारे अग्र मस्तिष्क में घ्राण केंद्र होता है, घ्राण केंद्र अग्र मस्तिष्क में होता है, घ्राण ग्राही नाक में होता है, ठीक है। जो गंध से संबंधित सूचनाओं को प्राप्त करता है। घ्राण केंद्र ही गंध से संबंधित सूचनाओं को प्राप्त करता है और इसके बाद उस केंद्र का एक भाग से, उस केंद्र का एक भाग से उन सूचनाओं का विश्लेषण करता है। पहले से गंध के संबंध में, पहले से गंध के संबंध में एकाध सूचनाओं को, एकाध सूचनाओं से प्राप्त गंध संबंधित सूचना का मिलान किया जाता है। हमारे माइंड में जितने भी टाइप के सेंट का यानी कि गंध का लिस्ट बना हुआ है, उसी लिस्ट में से आपके पास, आपके नाक में जो तत्काल सेंट आया है, उसी लिस्ट में से इस सेंट का मिलान किया जाता है कि आखिर वो किसके जैसा है। तो हमें पता चलता है कि वो ये तो अगरबत्ती के सेंट से मैच कर रहा है। हमारे माइंड में जो अगरबत्ती का सेंट रखा हुआ है उससे मैच करता है। तो इस स्थिति में हम कहते हैं कि वो हमारे अगरबत्ती, ये हम अगरबत्ती का ये सेंट ले रहे हैं। तो यहाँ भी वही बताया गया है कि सूचनाओं से प्राप्त गंध संबंधी सूचना का मिलान किया जाता है। यदि गंध से, यदि गंध के संबंध में प्राप्त सूचना पहले से एकत्रित सूचनाओं में से अगरबत्ती की गंध से मेल खाता है तो मस्तिष्क यह निष्कर्ष निकालता है कि प्राप्त सूचना अगरबत्ती की गंध से संबंधित है और इस प्रकार हमें अगरबत्ती की गंध का पता चल जाता है। हमें अगरबत्ती की गंध का क्या चल जाता है, पता चल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे पांच नंबर क्वेश्चन का, प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क की क्या भूमिका है, इस पर आपको बताना है। आपको बताना है कि प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क यानी कि माइंड क्या करते हैं। तो उत्तर में लिखिएगा कि मस्तिष्क शरीर का मुख्य समन्वय केंद्र है। यह मेरु रज्जु से प्राप्त की गई सूचनाओं पर सोचने एवं उनका विश्लेषण करने का कार्य करता है। मस्तिष्क में प्रतिवर्ती क्रियाओं के संदेश भेजे जाते हैं। कुछ प्रतिवर्ती क्रियाएं सीधे मस्तिष्क द्वारा ही नियंत्रित होती हैं और तीव्र प्रकाश में हमारे नेत्र की तुलना का संकुचित होना इसका एक उदाहरण है। संकुचित होना क्या है, इसका एक उदाहरण है, ये आप ध्यान रखें। अब बढ़ेंगे आगे। ये पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपने क्या कर लिया, देख लिया। तो मस्तिष्क, मानव मस्तिष्क हम लोगों का जो टॉपिक था वो हो गया पूरा कंप्लीट। इतना अगर आप मानव मस्तिष्क से संबंधित याद रखते हैं तो कभी कोई दिक्कत जो है नहीं आएगा। मिलेंगे हम अगले क्लास में अगले महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR study देखते रहिए। Good bye, take care.